OmShanti. मधुबन बेहद घर से मधुबन की खुशबू लेकर के हमारे बीच में कमल भाई पहुँचे हैं। हम सभी तालियों से उनका स्वागत करते हैं, स्वागत करते हैं, स्वागत करते हैं। सभी ने लॉकडाउन में कमल भाई की क्लासेस का, योग भट्टी का खूब लाभ लिया है ना। कितने जने ऐसे हैं जिन्होंने सुना है कमल भाई को पहले? है, सारी क्लास। <laughs> तो भाई पिछले दस वर्षों से ज्ञान में है और चार वर्षों से समर्पित रूप से अपनी सेवाएं दे रहे हैं। वर्तमान समय में मधुबन में जो एकोमोडेशन डिपार्टमेंट है शांतिवन का, वहाँ पर अपनी सेवाएं दे रहे हैं। और साथ साथ आप पहले सॉफ्टवेयर इंजीनियर थे और अभी ज्ञान में आने के बाद बहुत सारी कॉलेजेस में, स्कूल्स में, यूनिवर्सिटी में, यहाँ यहाँ तक कि आईआईटी में भी आपको निमंत्रण दिया हुआ है। आप वहाँ जाकर के वर्कशॉप और सेमिनार कराते हैं। और आज हमारा सौभाग्य है कि हमारे बीच में पहुँचे हैं, तो हम सभी उनका लाभ लेंगे। आप कैसे पुरुषार्थ में, ब्राह्मण जीवन में हम तीव्र गति से आगे बढ़े और योग का प्रयोग करके सिद्धि प्राप्त करें, तो ऐसे विषय पर आप काफ़ी अच्छी योग भट्टी कराते हैं। तो आज हम भी उस योग भट्टी का लाभ लेंगे कमल भाई से। OmShanti. हम सभी तालियों से स्वागत करें, बहन फूलों के द्वारा भाई का स्वागत करें।
OmShanti. OmShanti. वैसे तो सभी चेहरे मुस्कुरा रहे हैं, बाबा के सब रतन बैठे हैं यहाँ पर, लेकिन थोड़ा सा और मुस्कुरा कर, अच्छे से मुस्कुरा कर बोलेंगे OmShanti. हाँ, अभी आवाज़ अच्छी आई, क्योंकि ब्राह्मण अर्थात खुशनुमा, और बाबा हमेशा कहते हैं जो खुश रहते हैं वो खुश नसीब होते हैं, है ना। खुश नसीब, नसीब मतलब भाग्य। हमारा भाग्य हम खुद लिखते हैं। बाबा ने हमें टाइटल दिया है, हम कौन है? मास्टर भाग्य विधाता।
तो हम अपना भाग्य खुद लिख रहे हैं और हमारा भाग्य <clears throat> किस बात पर डिपेंडेंट है? हमारे कर्मों पर, पुरुषार्थ पर। आज हम क्या कर रहे हैं, अभी हम क्या कर रहे हैं, भाग्य बना रहे हैं। एक एक कर्म जो हम कर रहे हैं, एक एक संकल्प जो हम क्रिएट कर रहे हैं, एक एक शब्द जो हम बोल रहे हैं। बाबा ने कहा बहुत केयरफुल होना है। आज बोला ना, कौन क्या बोला बाबा ने स्लोगन में आज? कौन बनते हैं प्रभु प्रिय? हाँ, सच्चाई और सफाई। किसमें? दो चीजों में बाबा ने आज बोली, बोल और कर्म में। तो हमारा चेहरा खुशनुमा हो, एक चीज आज पक्की करते हैं, क्योंकि सबसे बड़ी सेवा, सबसे बड़ा दान वो है खुशी का दान। क्योंकि आज दुनिया में खुशी थोड़ी सी कम है और हम सबका ये अनुभव है कि जब हम किसी व्यक्ति को देखते हैं जो खुश है, जो मुस्कुरा रहा है, तो हम भी क्या हो जाते हैं? खुश हो जाते हैं। अभी कल पुणे में प्रोग्राम था, तो वहाँ पर एक छोटी सी बच्ची थी, मतलब उसको देखकर सब खुश हो रहे थे। क्यों? क्योंकि वो खुश थी, है ना। कोई फिक्र नहीं, कोई चिंता नहीं, और खुशी किसी चीज़ पर आधारित नहीं। उससे अगर पूछा जाए कि आप खुश क्यों हो, कोई रीज़न नहीं था उसके पास, खुश है बस। लेकिन धीरे धीरे क्या होता है फिर, जब हम कहीं पर जाते हैं, स्पेशली एक जो टॉपिक है जिस पे बात करते हैं आर्ट ऑफ हैप्पी लिविंग, तो हम एग्जाम्पल देते हैं ये कि बच्चे देखो, है ना, हम जब बच्चे थे खुश थे और धीरे धीरे तो बहुत लोग उत्तर देते हैं कि उनको कोई चिंता थोड़ी है, उनको तो संभालने वाला पेरेंट्स हैं और हमें तो इतनी सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं, है ना। अगर सोचिए कि कोई गृहस्थ में है, वैसे मैं ये शब्द यूज़ नहीं करता हूँ गृहस्थ, क्योंकि आप सब, आप में से कौन-कौन गृहस्थी हैं वैसे? हाथ उठाएंगे एक बार। गृहस्थी हैं? सोच के हाथ उठाइए। हाँ, हाथ उठाइए। कौन-कौन गृहस्थी हैं हाथ उठाएं। अभी धीरे-धीरे हाथ नीचे जा रहे हैं क्योंकि अंदर बैठा हुआ है, अंदर अंदर अंदर। कई जगह पर तो ऐसे होता है कि मैं बोलता हूँ कि गृहस्थी नहीं ट्रस्टी, उसके बाद भी हाथ खड़े करवाता हूँ ना, तो काफी लोग हाथ खड़ा कर लेते हैं। ट्रस्टी, गृहस्थी माना बोझ। गृहस्थी शब्द ही क्या है? बोझ, बंधन।
तो आज से कभी भी ये नहीं बोलना है कि हम गृहस्थी हैं। थोड़े दिन पहले एक माता आई, तो एक ग्रुप था, तो कुछ डिस्कशन हुआ, तो उसके बाद एक माता बोले उनमें से, आ, मैंने कहा कि ऐसे करना है, जो भी बातें बताई, तो उन्होंने कहा लेकिन हम तो साधारण हैं, हम तो गृहस्थी हैं, हम कैसे करेंगे? नहीं, जैसी स्मृति वैसी स्थिति। अगर हम सोचेंगे कि हम साधारण हैं, हम गृहस्थी हैं, कभी पुरुषार्थ में आगे नहीं जा सकते, क्योंकि एक एक संकल्प जो हम क्रिएट कर रहे हैं, हम अपना भाग्य बना रहे हैं। तो आज से अगर आपके मन में कभी आता हो ऐसा कि हम तो साधारण हैं, हम कहाँ विशेष हैं, हम तो घर में रहते हैं, ये कमज़ोर संकल्प नहीं। बाबा ने जहाँ आपको चुना है, किसी को भी चुना है, एकदम परफेक्ट जगह है वो, और वहाँ रहकर संपूर्ण बना जा सकता है या नहीं? आवाज़ नहीं आ रही आपकी, थोड़ा सा डाउट वाली आवाज़ आ रही है। हो सकता है या नहीं हो सकता है? वही हो सकता है। तो सबसे पहली चीज आज जो हम पक्की करेंगे वो है स्वीकार भाव। स्वीकार, पुरुषार्थ की शुरुआत ही कहाँ से होती है? स्वीकार भाव से। जब तक स्वीकार नहीं किया है, जब तक अंदर है काश यहाँ नहीं यहाँ होती, ऐसा होता वैसा होता, तब तक हम पुरुषार्थ में आगे नहीं बढ़ सकते। बस ये जो आत्मा है इसने मुझे परेशान किया हुआ है, इसको बस सही कर दो, फिर तो मेरा पुरुषार्थ देखना कैसे जाएगा। नहीं, स्वीकार, जहाँ हम हैं एकदम परफेक्ट जगह है वो। जो हमारे आसपास लोग हैं चेंज होने चाहिए। आप में से कौन-कौन है जो किसी एक व्यक्ति को चेंज करना चाहते हैं अपने जीवन में? हैं ऐसे? अनेक को चेंज करना, ऐसा तो नहीं सबको चेंज करना चाहते हैं, कहेंगे हम तो एकदम परफेक्ट हैं, ऐसा तो नहीं है ना कोई। अच्छा, किसी इंसान को चेंज नहीं करना चाहते, लेकिन किसी इंसान में कुछ चेंज करना चाहते हैं। चाहते हैं ऐसा? चाहते हैं? चाहते। मुझे किसी को नहीं बदलना है। स्वीकार, ये है स्वीकार भाव। अगर हम किसी को बदलना चाहते हैं, दैट मीन्स अभी स्वीकार भाव नहीं आया है। किसी को नहीं बदलना है मुझे, क्योंकि आज ज़्यादातर जो प्रश्न आते हैं ना मेल पर या फ़ोन पर, तो ज़्यादातर लोग पूछते हैं कि हमें कुछ ऐसी भट्टी बताइए कि मैं अपने पति को बदल दूं। बदल दूं मीन्स पति को नहीं बदलना है, पति के संस्कारों को बदल, कुछ ऐसी भट्टी बताइए। तो मैं कहता हूं ऐसी कोई भट्टी नहीं है। किसी को क्यों बदलना है?
रीजन क्या है? किसी को बाबा ने कहा भी है कई बार कि कई बच्चे हैं जो ये कहते हैं कि ये ज्ञान में आ जाए ताकि मेरे बंधन खत्म हो जाए, है ना। ये शुभ भावना नहीं है। हमारी स्थिति किसी पर भी डिपेंडेंट नहीं। ये जब तक पक्का नहीं होगा तब तक हम परेशान होते, हलचल में आते रहे, बाहर हलचल अंदर हलचल। लेकिन अचल का मतलब क्या है? अचल स्थिति का मतलब ये नहीं है कि बाहर सब कुछ सही हो जाएगा तब हम अचल हो जाएंगे। या शांति का मतलब जब हम बोलते हैं ना, सब मिलते हैं एक दूसरे से, क्या बोलते हैं? OmShanti. तो असली शांति का मतलब ये नहीं है जब बाहर सब कुछ शांत हो तब हम शांत होंगे, ऐसा नहीं है। बाहर कितनी भी अशांति हो फिर भी हम शांत रह सकते हैं या नहीं। तो एक प्रैक्टिस आज से शुरू करेंगे हम, दिन में तीन बार, तीन बार तीन तीन मिनट, पांच मिनट कर सकते हैं तो अच्छा है, पर दिन में तीन बार तीन मिनट शोर में मेडिटेशन करना। उस शोर में क्या आप शांति अनुभव कर सकते हैं वो देखना। जब चारों तरफ शोर है, अगर कहीं आप ऐसी जगह रहते हैं जहाँ शोर नहीं है, ऐसे स्थान पे जाइए जहाँ शोर है। वैसे तो मिल जाएगा, घर पे ही मिल जाएगा। तो क्या करना है? स्वीकार, जो जो कर रहा है करने दीजिए उसको। मुझे किसी को नहीं बदलना है और मेरी खुशी किसी पर डिपेंडेंट नहीं है। OmShanti मतलब मैं शांत स्वरूप आत्मा हूं, बाहर कुछ भी हो रहा है। एक है कि हम ज्ञान सुन-, बाबा कई बार कहते हैं कि पढ़ाने वाला एक है, कई मुरली में आता है, पढ़ाने वाला एक है, पढ़ाई एक है, है ना, सब कुछ एक है। लेकिन बाबा ने, अभी मैं एक Avyakt Murli पढ़ रहा था तो बाबा ने कहा ऐसा नहीं है कि किसी की स्पेशल ट्यूशन बाबा लगाता है, सबके लिए एक ही पढ़ाई है, लेकिन फिर भी नंबर वार है। उसका रीज़न क्या है? हाँ, पढ़ने वाले नंबर वार, ड्रामा सीधा ही, वो तो ठीक है, वो तो ठीक है, क्योंकि यहाँ ड्रामा यूज़ नहीं करना है हमें, यहाँ तो अपने पे वो ले, नहीं तो कई लोग क्या कहते हैं, एक भाई मिले तो मैंने बोला आप अमृत बात हुई कुछ, तो कहते मैं तो अमृत वेला नहीं करता हूँ। मैंने कहा क्यों? कहते बट ड्रामा में है ही नहीं उठने का। <laughs> नहीं, ये गलत, ड्रामा को गलत यूज हमें नहीं करना है। क्यों है नंबर वार? हाँ, पुरुषार्थ क्यों नंबर वार है, मतलब अलग अलग पुरुषार्थ क्यों है?
निश्चय नहीं है, या उसको, या हम सिंप्लीफाई अगर करें, मान लीजिए निश्चय भी सबको है, हम मानते हैं ऐसी आत्माओं की हम बात कर रहे हैं जिनको निश्चय भी है, बाबा से प्यार भी है, लगन भी है, करना भी चाहते हैं पुरुषार्थ, फिर भी नंबरवार है। हाँ, अलबेलापन हो सकता है, सॉरी, हाँ, यस, अलबेलापन, या उसको हम कह सकते हैं ज्ञान और शक्तियों को समय पे यूज नहीं करना। शक्ति को बढ़ाने की विधि क्या है? एक ही विधि है सिर्फ, यूज। जिस शक्ति को हम जितना यूज करेंगे वो शक्ति उतना इंक्रीज होना शुरू हो जाएगी। स्वीकार, पावर टू एक्सेप्ट कैसे बढ़ेगी? जितना यूज करेंगे, और कोई विधि नहीं है, जितना यूज करेंगे उतना शक्ति बढ़ती जाएगी। आज क्यों पावर टू एडजस्ट बहुत कम लोगों में है? क्योंकि यूज नहीं कर रहे हैं। आज से 20 साल पहले जाएं तो हम यूज करते थे अलग-अलग लोगों के साथ, इतना बड़ा परिवार, तो धीरे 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 एक्सेप्ट करते करते वो पावर इंक्रीज होती थी। लेकिन आजकल छोटा सा परिवार है और उसमें भी एक्सेप्ट नहीं करते, नहीं मुझे तो यही चाहिए, ऐसा ही होना चाहिए। पावर टू एक्सेप्ट, दिन में जितनी बार हम उसको यूज करेंगे उतना इंक्रीज होगी। तो इसलिए सुबह अमृत वेले के बाद 10-15 मिनट बैठें, सबके पास डायरी पेन हो ज़रूर, है ना, सब रखते हैं डायरी, सबके पास है, दिन भर में लिखते हैं। तो उसमें क्या करना है, 5 बजे सुबह या अपने समय के अकॉर्डिंग, मान लीजिए 5 बजे आप बिजी हैं, उसके बाद 10-15 मिनट बैठें और मन को चैलेंज दें, क्योंकि मन को चैलेंज देना बहुत ज़रूरी है। मन को टास्क दें, मन को काम दें, क्योंकि बाबा कहते हैं हर रोज चार्ट रखो, और हम रखते भी हैं, ऐसा नहीं कि नहीं रखते, लेकिन 5 दिन, 10 दिन, 15 दिन, फिर क्या हो जाता है, फिर हो जाता है। फिर मुरली में आता है बच्चे चार्ट नहीं रखते हैं, तो हम कहते हैं बाबा सॉरी, चार्ट रखो, फिर 10 दिन रखते हैं। क्यों? उसका मेन रीज़न क्या है? सुबह अपने आप को चैलेंज देना, दिन भर में उसको करना, फिर चार्ट देने का मजा आएगा। आप सोच के देखिए, आप सब स्कूल में गए होंगे या कॉलेज में भी कई लोग गए होंगे। जब स्कूल में जाते हैं तो जिस दिन हमने होमवर्क नहीं किया, ठीक है, तो क्या करते हैं, कहाँ बैठते हैं? थोड़ा लास्ट में छुप कर बैठते हैं टीचर्स। <laughs> तो ऐसे ही है कि जब हम रोज़ का होमवर्क नहीं करते हैं ना अच्छे से, फिर हम थोड़ा सा बाबा से भी छुप छुप के रहते हैं। बाबा के रूम में भी जाएंगे तो थोड़ा मन कहेगा कि मैंने नहीं किया, और अगर हमने सही से होमवर्क किया तो क्या करेगा मन?
और टीचर का एक्स्ट्रा प्यार होता है उन लोगों पर जो अच्छे से होमवर्क करते हैं। सुबह सुबह अपने मन को होमवर्क देना, आज मुझे कौन सी प्रैक्टिस कितनी बार करनी है, और चार्ट कभी भी सिर्फ रात को नहीं देना है। सिर्फ रात को चार्ट नहीं होगा, दिन भर में दो तीन घंटे के बाद देखिए जो प्रैक्टिस कही थी वो कितनी बार हमने करी। और सिंपल हम कर सकते हैं। मैं कुछ एग्जाम्पल्स आपको दे रहा हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग उसको चूज़ कर सकते हैं। जैसे इस समय के अकॉर्डिंग हमें स्वीकार भाव या साक्षी भाव कम से कम दिन में पांच बार, एक एक मिनट, ओनली वन मिनट। क्या एक मिनट आप साक्षी हो सकते हैं? अपने आप को टास्क दीजिए, करिए, और वो जो हम लिखेंगे चार्ट में साक्षी वन टू थ्री फोर फाइव, तो उसमें क्या करेंगे, जैसे ही साक्षी का अभ्यास हमने किया एक पे टिक कर दीजिए। जैसे आप टिक करेंगे आपको अंदर से क्या लगेगा? अच्छा लगेगा, हाँ मैंने किया। और फिर जब पूरा दिन भर जो हमने टास्क अपने आप को दिया है, अगर उसका एट्टी परसेंट भी हम कर देंगे अच्छे से, फिर हम रात को चार्ट देने में हमारा खुद की इच्छा होगी। तो दिन में पांच बार साक्षी भाव, तीन बार हम कर सकते हैं संतुष्ट मणि। चलो एक मिनट प्रैक्टिस करते हैं इसकी। अपना पूरा ध्यान खुद पर, और एक छोटा सा काम करेंगे, मन को भी साइलेंट करेंगे, और किसको साइलेंट करेंगे एक बार सब देख लेंगे मोबाइल को, जिसको लगता है कि साइलेंट है वो भी देख लें एक बार। मैं भी देख रहा हूँ, मेरा साइलेंट है वैसे। हम साइलेंट करें, उसका रीज़न क्या है? क्योंकि अगर हमारे कारण को डिस्टर्ब होता है तो ऐसा ना हो जमा करने की जगह खाली होकर जाए, ये ध्यान रखना है। अपना पूरा ध्यान खुद पर, सब जगह से ध्यान हटा ले। एक मिनट के लिए पूरा ध्यान मस्तक के मध्य, सब बातों से डिटैच।
देखें अपने प्रकाश को। मैं संतुष्ट मणि हूँ। I am complete. मैं भरपूर हूँ। बाबा मिला, ज्ञान मिला, सब कुछ मिला। मैं खुशी से भरपूर। मुझे किसी को नहीं बदलना है। मुझे किसी से कुछ भी नहीं चाहिए। देखें अपने चेहरे को, हर्षित मुख चेहरा चमकता हुआ। OmShanti, OmShanti. तो मुझे किसी से कुछ भी नहीं चाहिए। तो जैसे हमने अभी ये एक्सपीरियंस किया, सिर्फ दो मिनट का ये एक्सपीरियंस था, तो दिन में हम इसको बार-बार अनुभव करें।
तो जैसे संतुष्ट मनी का, और वो सुबह हमें खुद डिसाइड करना है कि हमें साक्षी का कितनी बार अभ्यास करना है। अलग अलग चेंज कर सकते हैं थोड़ा थोड़ा कभी हम उसको तीन बार, पांच बार अलग अलग तरीके से अनुभव कर सकते हैं। तो एक हो गया साक्षी भाव। साक्षी भाव का मतलब क्या है? हाँ, डिटैच। डिटैच का मतलब क्या है? न्यारा। न्यारा का मतलब क्या है? एक्सेप्टेंस। जो हो रहा है, कैसा हो रहा है, अच्छा हो रहा है या नहीं हो रहा है? कोई डांट रहा है तो अच्छा हो रहा है? अच्छा हो रहा है। किसी और को डांट रहा है तो या खुद को डांट रहा है तो? जब कोई ऊंची आवाज में बोलता है, चेक करना है, तब हम, या कोई हमारी बात नहीं मानता है, क्या होता है अंदर? चेक करना है खुद को। ऐसा नहीं है कि सबको हलचल होती है, क्योंकि जितना हम पुरुषार्थ कर रहे हैं, ये तो हंड्रेड परसेंट है कि पहले जो हलचल होती थी वो कम हो गई है, है ना? उसको और जितना हम इंक्रीज करेंगे, क्योंकि साक्षी मीन्स जो भी कोई कर रहा है उसका प्रभाव मुझ पर नहीं आ सकता। साक्षी का मतलब ये नहीं है कि हमें उनको बोलना नहीं है। साक्षी का मतलब ये नहीं है। कल ही सेशन के बाद कुछ ग्रुप से बात हो रही थी, तो मैंने बोला साक्षी, वो बच्चों के बारे में पूछ रहे थे कि बच्चे ऐसे हैं, बहुत मुश्किल है आजकल बच्चों को संभालना। आपको लगता है ऐसा आजकल बच्चों को संभालना इजी है या डिफिकल्ट? हाँ जी, डिफिकल्ट है। तो वो पूछ रहे थे, तो मैंने बोला कि आप साक्षी होकर करिए, समझा रहा था। कहते अच्छा मतलब फिर कुछ भी ना बोले उनको। नहीं, साक्षी का मतलब ये नहीं है। साक्षी का मतलब ये नहीं है कि हमें किसी को नहीं बोलना है कुछ। साक्षी का मतलब है हमें किसी की वजह से ना तो डिस्टर्ब होना है ना चिंता करना। ये साक्षी है। जहां आपको लगता है आपकी जिम्मेवारी है, वहां बोलना पड़ेगा, वहां गाइड करना पड़ेगा, समझाना पड़ेगा। कई जगह पर हो सकता है थोड़ा सा स्ट्रिक्ट भी होना पड़ेगा। तो उन्हीं में से एक बहन ने अपना अनुभव सुनाया। उन्होंने कहा कि मैंने अपने बच्चे को जब उसका एग्ज़ाम शुरू हुआ, मोबाइल टीवी बिल्कुल बंद कर दिया। तीन चार दिन कहते उसने बहुत कुछ किया, लेकिन नहीं। साक्षी का अभ्यास कि मैं साक्षी थी कि मैंने इसके साथ कुछ गलत नहीं किया है, बट स्ट्रिक्टनेस ज़रूरी है। गुस्सा नहीं था, क्योंकि गुस्सा मीन्स गुस्सा और स्ट्रिक्टनेस दोनों में डिफरेंस है। बाबा कहते हैं लवफुल तो बनो, लेकिन लवफुल के साथ क्या बनो? लॉफुल भी बनो।
प्रेम स्वरूप बाबा कहते बहुत बच्चे हैं, लेकिन अब क्या बनना है प्रेम स्वरूप के साथ? शक्ति स्वरूप। गुस्सा स्वरूप नहीं, शक्ति स्वरूप। दोनों में डिफरेंस क्या है? गुस्सा स्वरूप मीन्स यहाँ डिस्टर्बेंस है, ये ऐसा क्यों कर रहा है, ऐसे नहीं करना चाहिए, मेरी बात क्यों नहीं मानी। शक्ति स्वरूप क्या है? हम डिस्टर्ब नहीं है। सबसे पहली चेकिंग ये करनी है, किसी को भी समझाने से पहले अगर आप डिस्टर्ब हैं, दूसरों को समझाने से पहले किसको समझाना है? खुद को। मैं क्यों डिस्टर्ब? कभी भी एक है रिएक्शन, एक है रिस्पॉन्स। कभी भी हमें रिएक्ट नहीं करना है बस। पता कैसे लगेगा गुस्सा है या नहीं है? एकदम से हम रिएक्ट कर रहे हैं, एकदम से हम इम्पल्सिव हैं, दैट मीन्स वो गुस्सा है। और हम शांत हैं और हम समय की वेट कर रहे हैं, सही समय पे उसको समझाएंगे। वो क्या है? गुस्सा नहीं है, शक्ति स्वरूप। दुनिया में कहा जाता है कि जब आप एप्रिशिएट करते हैं सबके सामने करिए, और जब क्रिटिसाइज करते हैं तो अकेले में। और ये नियम बनाना है, जब कोई गलती करता है उस समय कभी क्रिटिसाइज मत करें, स्पेस दीजिए थोड़ा, और सबके सामने कुछ नहीं कहना है, वो सुनेगा नहीं। लेकिन हम क्यों कह देते हैं? एकदम से रिएक्शन, डिस्टर्ब हो गए, क्या इतना भी नहीं संभाल सकता, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, वैसा नहीं। तो हमें क्या करना है? स्वीकार, और मुझे रिस्पॉन्ड करना है हमेशा, क्योंकि हर आत्मा अपनी अपनी यात्रा, साक्षी मीन्स हर आत्मा अपनी अपनी यात्रा पर है, हर आत्मा अपना भाग्य साथ लेकर आई है, चाहे वो मेरा बच्चा है, चाहे पति पत्नी भाई बहन कोई भी है, हर आत्मा अपना भाग्य साथ लेकर। अगर हम उनको कुछ भी नहीं समझाएंगे तो भी वो अपना पार्ट, हो सकता है कुछ गलती करेंगे, उससे सीखेंगे, चल लेंगे वो अपना पार्ट। तो हमें बोझ नहीं लेना है। स्ट्रेस का सबसे बड़ा कारण, मेन रीज़न, बहुत सारे कारण हैं स्ट्रेस के, और इस पर बहुत बड़ी एक रिसर्च हुई थी और उसमें देखा गया कि स्ट्रेस किन लोगों को सबसे रीज़न, मेन मेन रीज़न ढूंढे गए, उसमें नंबर वन रीज़न क्या था? नंबर वन रीज़न था उन लोगों को स्ट्रेस सबसे ज़्यादा होती है जो दूसरों को कंट्रोल करना चाहते हैं।
ये पूरी तरह मेरे अकॉर्डिंग चले। कोई हमारे अकॉर्डिंग हंड्रेड परसेंट सिचुएशंस भी हमारे अकॉर्डिंग हंड्रेड परसेंट नहीं चल सकती, कुछ हद तक चलेंगी, और लोग भी हमारे अकॉर्डिंग हंड्रेड परसेंट नहीं चल सकते हैं। स्वीकार, उसको स्वीकार करना, ऐसा नहीं कि हर एक बात माने सामने वाला। तो पहला क्या है, दो हो गए हम कहें, संतुष्ट मणि, मुझे किसी से कुछ नहीं चाहिए, और दूसरा क्या है, स्वीकार। फोन को भी क्या करना है, स्वीकार। क्योंकि एक जगह हम सेशन करा रहे थे, ये तो कुछ नहीं है, क्यों ये ऐसे लगता है ये कुछ भी नहीं है? सेशन करा रहे थे, सामने बैठा था कोई, करा रहे थे, फोन आया, उठा लिया, और इतना तेज, हाँ हाँ बस आ रहा हूं मैं थोड़ी देर में। उनको भी क्या करना है, स्वीकार। लेकिन कहना है या नहीं, ऐसा नहीं कि कहना नहीं है, कोई मानता नहीं है, कोई नहीं, सिर्फ एक ने नहीं माना, बाकी सब मानते हैं। ऐसे ही हम कुछ समझा रहे हैं बच्चों को, कभी भी ये गलती नहीं कहनी है, ये तो मेरी एक भी बात नहीं मानता है। एक बहन आए, आते ही अपनी बच्ची को लेकर आए थे, आते ही बैठे भी नहीं थे अभी, कम से कम दस बार उन्होंने एक ही बात को रिपीट किया। उन्होंने कहा कि ये बहुत मोबाइल यूज़ करती है, ये मेरी एक भी बात नहीं मानती, इसको समझाओ। तो मैंने, वो बैठे तो मैंने बोला कि पहले तो बेटी जो है उनको भेज दीजिए, पहले मैं आपको समझाता हूँ थोड़ा। <laughs> मैंने कहा कि आप एक मिनट आंखें बंद करिए। उन्होंने एक मिनट आंखें बंद की। तो मैंने कहा सिर्फ पूरा दिन देखिए, दिन भर में आपकी बच्ची आपकी कितनी बात मानती है, कितनी नहीं मानती है, परसेंटेज में बताइए। आंखें बंद की, आंखें खोली तो स्माइल करने लगी। तो उन्होंने कहा एट्टी परसेंट बातें मानती है। तो मैंने कहा अभी तो आपने कहा एक भी बात नहीं मानती। एग्जैजरेट कर देते हैं हम बहुत बार। कुछ पूरा दिन भर सब कुछ हमारे अनुसार हुआ, अच्छा हुआ, एक चीज़ कुछ खराब हुई, मन ही मन में क्या सोचते हैं, मेरे साथ हमेशा ही बुरा क्यों होता है। हमेशा, कभी भी जर्नलाइज नहीं करना है चीज़ों को। तो संतुष्ट मणि और स्वीकार भाव। तीसरा, अगर हमें योग को बहुत अच्छा करना है, बाबा से कनेक्शन को बहुत गहरा करना है, खुशी को बहुत एक्सपीरियंस करना है, क्योंकि जब तक खुश नहीं है बाबा से वो क्लोज कनेक्शन नहीं हो सकता। फिर वो कौन सा कनेक्शन होगा? मांगने वाला, बाबा ये चाहिए, ऐसे चाहिए। तो ये प्रयोग हमें करना है सुबह उठते ही पाँच मिनट।
क्या करना है? शुक्रिया। दिन भर में शुक्रिया। कोई भी चीज आपको मिले, शुक्रिया। जिसने हमें कोई चीज दी, थोड़ा सा भी हेल्प करी किसी ने, दिल से क्या करना है उनका शुक्रिया। जितना शुक्रिया करेंगे बाबा का, सबका, दिल से, शब्दों में नहीं, सिर्फ दिल से, शब्दों से भी करना है लेकिन दिल से भी करना है, उतना हमारा योग गहरा होता जाएगा। वापस घर पे आए, बाबा के, अगर आपके घर में बाबा का कमरा है या फिर बाबा का चित्र है, शुक्रिया करें पूरे दिन भर के लिए। और सुबह उठते ही शुक्रिया करना पूरे दिन भर के लिए कि आज का मेरा दिन कैसा जाएगा, क्या जाएगा, बहुत अच्छा जाएगा। उसके लिए पहले से ही शुक्रिया। लॉ ऑफ अट्रैक्शन क्या कहता है? लॉ ऑफ अट्रैक्शन, जो हम अट्रैक्ट करना चाहते हैं वो हम फील करें। वैसा नहीं जैसे दुनिया में दिखाते हैं, ऐसे लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करता है। <laughs> जैसे मुझे किसी ने एक कुछ किसी बुक का एक्सट्रैक्ट भेजा था, चार पांच पेजेस, तो उसमें था कि आप इमेजिन करिए गाड़ी में बैठे हैं और गाड़ी आपको अब मिल जाएगी। ऐसा नहीं हो, बिना कर्मों के नहीं मिलेगा। हाँ, थॉट्स अच्छे ज़रूरी हैं, लेकिन उसके साथ एक्शंस भी होने चाहिए। कोई सोचे मेरे साथ बहुत अच्छा होगा, बहुत अच्छा होगा, बहुत अच्छा होगा, दिन भर बुरे कर्म कर रहा है वो, अच्छा होगा नहीं, फिर अच्छा होना भी नहीं चाहिए, है ना। तो संकल्प प्लस कर्म, दोनों पे अटेंशन। हम कर्म अच्छा कर रहे हैं, सोच गलत रहे हैं तो भी गलत है। मेरे साथ एक बार सब बोलिए, मेरे साथ, मेरे साथ कैसा होगा? हाँ बोलिए एक बार। अच्छा होगा। मेरा भविष्य बहुत सुंदर है, बहुत सुंदर। जितना हम अच्छे अच्छे थॉट्स क्रिएट करेंगे, ऑटोमेटिक बहुत सारी चीज़ें अपने आप हमारे सामने आएंगी। बहुत लोग मिलेंगे ऐसे, बहुत कुछ होगा अपने आप। लेकिन अगर नेगेटिव सोचेंगे तो क्या होगा? फिर वो हम नेगेटिव अट्रैक्ट कर रहे हैं। शुक्रिया। सुबह उठते ही लिखना है five things I am grateful for. बहुत ज़रूरी है। पांच चीज़ें जिसके लिए मैं शुक्रगुजार हूँ, ग्रेटफुल हूँ। आप देखेंगे कई लोग पूछते हैं कि ओवर थिंकिंग बहुत होती है, क्या करें, रात को नींद नहीं आती है, क्या करें, नेगेटिव थॉट्स को कैसे ख़त्म करें। कभी भी नेगेटिव थॉट्स से हमें लड़ाई नहीं करनी, ये पक्का समझ लें। Waste thoughts, negative thoughts, over thinking, कभी भी हमें उससे लड़ाई नहीं करनी है। रोकने की कोशिश मत करिए, क्योंकि रोकने की कोशिश करेंगे तो क्या होता है, और तेज, और फ्रस्ट्रेशन बढ़ती है। फिर कभी भी रोकने की कोशिश मत करें। जैसे रात को अगर आप 11 बजे 12 बजे यहाँ आए, पूरा अंधेरा है, ठीक है, अब आप में से कोई आए और वो अंधेरे से लड़ाई करने लग जाए कि आज अंधेरा मैं दूर करूँगा, क्या होगा? नहीं। एक बच्चे से भी पूछेंगे ना, छोटे बच्चे से भी, कि अच्छा अंधेरा है क्या करें, क्या कहेगा वो? लाइट जग, वो जगा ही देगा मोबाइल की light. Negative thoughts, waste thoughts, अंधेरा है। अंधेरे को दूर करने का एक ही सही तरीका है, वो क्या है? प्रकाश। जैसे ही हम अपना ध्यान उन चीज़ों की ओर लेकर जाते हैं जिसके लिए हम ग्रेटफुल हैं, तो क्या होगा? ऑटोमेटिक नेगेटिव थॉट्स खत्म, नेगेटिव वेस्ट, ओवर थिंकिंग खत्म। तो ये प्रैक्टिस देनी है मन को, क्योंकि अगर हमें शरीर को पावरफुल बनाना है तो उसके लिए दो चीज़ें चाहिए। क्या क्या चाहिए? फिजिकली अगर हमें स्ट्रोंग बनना है, दो चीज़ें चाहिए। हाँ जी, हाँ, भोजन अच्छा होना चाहिए प्लस एक्सरसाइज, दो चीज़ें चाहिए, है ना। तो हमने क्या किया, भोजन तो अच्छा किया, सुबह सुबह क्या किया हमने, क्या किया? हाँ, आत्मा का भोजन क्या किया? मुरली हमने सुनी, है ना। भोजन तो हो गया अच्छे से, अब क्या करना है उसको? डाइजेस्ट करना है, एक्सरसाइज करनी है, है ना। तो ये एक्सरसाइज है अलग अलग, कि हम दिन भर में कम से कम तीन बार, सुबह एक बार करना है five things I am grateful for, रात को सोने से पहले लिखना है, दिन में जब भी आपका मन परेशान है आप क्या करिए, पेन पेपर लेकर मोबाइल को वहीं रखकर, बहुत ज़रूरी है क्योंकि आधे से ज़्यादा परेशान किसने किया हुआ है? फ़ोन ने। दो कारण आज प्रेजेंट के अकॉर्डिंग जिसके कारण योग नहीं लगता है, दो मेन रीज़न। पहला है उसमें से मोबाइल। थोड़ी देर मोबाइल को आराम, थोड़ा रेस्ट दे दीजिए उसको बेचारे को, वो भी थक जाता है सुबह से लेकर। तो क्या करना है, मोबाइल को थोड़ा, जब भी मन दुखी है मोबाइल पे कुछ मत सुनिए, नहीं तो हमें क्या लगता है थोड़ा सुन लें, ठीक है आपको सुनना है पाँच मिनट दस मिनट आधा घंटा आपने सुना, फ़ोन को वहाँ रख दीजिए, पेन पेपर लेकर कहीं एकांत में जाइए और या तो वो जो सुना है उसको लिखिए, अपना विचार सागर मंथन लिखिए, या फिर five things I am grateful for, one two three four five, आराम से सोचिए, बहुत आराम से। जब तक ना आए लिख, ऐसा नहीं कि लिखना ज़रूरी है जल्दी जल्दी, जब तक आपको फील नहीं हो रहा है उसके बारे में सोचिए। जैसे फॉर एग्जांपल हेल्थ, हेल्थ के लिए हमें क्या होना चाहिए? ग्रेटफुल। नहीं फील हो रहा है, आप क्या सोचिए, अगर ये सही ना होता शरीर का कोई भी पार्ट, कैसा फील करती मैं? अपने आप शुक्रिया निकलेगा। ठीक है, चलो तीन मिनट की हम ये प्रैक्टिस करते हैं। पूरा ध्यान खुद पर और पांच चीज़ें जिसके लिए मैं ग्रेटफुल। आप लिख भी सकते हैं उसको, सोचते सोचते ऐसे लिख भी सकते हैं या मन में ही सोच लें, वो और ज़्यादा अच्छा है। मैं खुशी से भरपूर, खुशी का फरिश्ता, एकदम लाइट, कोई बोझ नहीं। मैं बहुत खुश, मेरी खुशी किसी पर आधारित नहीं। बाहर से अपना ध्यान हटा लें खुद पर, आसपास क्या हो रहा है सबसे डिटैच। मैं प्रकाश स्वरूप आत्मा, लाइट हाउस। देखें पांच चीजें जिसके लिए मैं ग्रेटफुल हूँ। बहुत पेशेंस के साथ एक एक करके पांच चीजें सामने लाए। सबसे पहली चीज को सामने लाए जिसके लिए मैं ग्रेटफुल हूँ।
और तीन बार शुक्रिया करें। अब दूसरी चीज को सामने लाएं जिसके लिए मैं ग्रेटफुल हूँ। शुक्रिया करें। तीसरी चीज, फोर्थ, पांचवी चीज को सामने लाएं। OmShanti. तो किस किस के सामने आई पांच चीजें? <clears throat> हाथ उठाएंगे। सबके सामने आई। और जब भी ये अभ्यास हम करें शुक्रिया का, तो अभी भी जैसे आपने ऑब्जर्व किया होगा, जैसे हम ये अभ्यास कर रहे थे हमारा ध्यान कहाँ आ गया था? पूरा पर, सब जगह से ध्यान है ना, नेगेटिव वेस्ट। और जब हम शुक्रिया कर रहे थे तो खुशी इंक्रीज हो रही थी या नहीं हो रही थी? हो रही थी। क्यों? जैसे ही हम पॉजिटिव देखना शुरू करते हैं, क्या-क्या मेरे जीवन में अच्छा है, खुशी इंक्रीज होती है। और जब हम देखते हैं क्या-क्या कमियां हैं मेरे जीवन में, खुशी क्या होती है? डिक्रीज। ये चाहिए, वो चाहिए, चाहिए चाहिए कभी ख़त्म, आज तक तो किसी का ख़त्म नहीं हुआ। चाहिए चाहिए चाहिए।
अगर सोचिए किसी को एक देश का भी सबसे बड़ा बना दिया जाए ना, उसको फिर क्या चाहिए? वो कहेगा सारे देश चाहिए अब मुझे। तो ये चाहिए चाहिए कभी भी ख़त्म। जो मिला है उसका शुक्रिया। इसका मतलब ये नहीं कि और मेहनत नहीं करनी है, कर्म करना छोड़ देना है, कर्म भी करना है लेकिन खुश होकर करना है कर्म। शुक्रिया और खुशी का आपस में डायरेक्ट कनेक्शन है। और जब हम दिल से किसी को शुक्रिया करते हैं, किसी व्यक्ति को भी, हमारे कौन से वाइब्रेशंस उस तक पहुंचते हैं? पॉजिटिव वाइब्रेशंस। और जो वाइब्रेशंस हम भेजते हैं वो वाइब्रेशंस वापस हम तक आते हैं। शुक्रिया, जितना शुक्रिया करेंगे। अभी जयंती दीदी ने भी यही सुनाया थोड़ा समय पहले, एक दो महीने पहले, तो उन्होंने कहा कि पिछले कुछ समय से वो यही अभ्यास कर रहे हैं और करा रहे हैं। शुक्रिया। इतना इससे वंडरफुल रिजल्ट आता है। और बाबा से हमारी क्लोजनेस क्या हो जाती है? बढ़ जाती है, खुशी बढ़ जाती है, बाबा से क्लोजनेस बढ़ जाती है। शुक्रिया करना है, बात बात पर शुक्रिया। कोई प्यार से बात करे, क्या करना है? शुक्रिया। कोई सहयोग दे, क्या करना है? शुक्रिया। कोई गुस्सा करे, <laughs> क्या करना है? कर सकते हैं उसी समय, अभी तो कर सकते हैं, अभी तो गुस्सा कर रहे हैं, शुक्रिया कर। उस समय जब हम उस माहौल में हैं तब क्या करना है? शुक्रिया। क्यों करना है शुक्रिया? कोई गुस्सा कर रहा है और हम शुक्रिया करें, क्यों करें? हमें पेशेंस इंक्रीज कर रहा है, हाँ, मतलब हमारी कमियां हैं, नहीं मान लीजिए हमें कमियां नहीं हैं, फिर भी जैसे फॉर एग्जाम्पल कई लोगों का संस्कार होता है गुस्सा करने का, आपने सही काम किया है बिल्कुल, फिर भी वो गुस्सा कर रहे हैं, तब
We need to realize that the person who is in front of us doesn't like what I am doing.
हाँ, मतलब उनके अलग संस्कार है, है ना, ये हम कह सकते हैं। तो शुक्रिया क्यों करना है किसी का भी? क्योंकि एग्जाम्स, पेपर्स हैं ये सब, हर आत्मा के संस्कार अलग-अलग हैं और कोई गुस्सा कर रहा है, इस बात को बहुत अच्छे से समझना है। जो भी गुस्सा कर रहा है उसका रीज़न है। जैसे फॉर एग्जांपल फीवर होता है, फीवर अपने आप में कोई बीमारी नहीं है। फीवर क्या है? सिर्फ सिम्टम है कि अंदर कुछ खराब है सिस्टम। तो जो गुस्सा कर रहा है वो तो सिर्फ बाहर दिख रहा है, लेकिन उसका रीज़न क्या है? अंदर सप्रेशन हो सकता है, हर्ट हो सकता है, दुख हो सकता है, बचपन से उसने पता नहीं क्या क्या देखा। एक अभी रियल मैं आपको बताता हूँ, एक पाँच छः भाइयों की एक उन्होंने कुछ काम वर्क मतलब बिजनेस कुछ शुरू किया हुआ था। तो पांच भाई आए मेरे पास, तो वो छेवें के बारे में बात कर रहे थे कि वो बहुत अच्छा है लेकिन ना गुस्सा बहुत करता है, क्या करें ऐसा करें। तो फिर वो जो सिक्स था वो भी मेरे पास आया। उसने जब अपनी लाइफ हिस्ट्री बताई, उसने आज तक किसी का शेयर नहीं की थी, तो उसने बताया भैया ऐसा ऐसा ऐसा, इसलिए मेरे अंदर ना बहुत गिल्ट है, हर्ट है, और फिर वो गुस्से के रूप में निकलता है। तो कई बार हमें पता नहीं होता है सामने वाला किस चीज़ से गुजर रहा है या गुजरा था। अगर वो गुस्सा कर रहा है बिना कारण के, बहुत दुखी है अंदर से, वो बहुत परेशान है, कुछ उसने सप्रेस किया हुआ है। तो हम किसी की वजह से, किसी के कर्मों की वजह से, किसी के संस्कारों की वजह से खुद को हर्ट ना करें। अगेन इसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी एंड ये ध्यान रखना है, जब तक इस प्रकार के चैलेंज नहीं आएंगे तब तक हम आगे नहीं बढ़ सकते, संपूर्ण नहीं बन सकते। कोई कहे मैं तो अकेले घर पे बैठ के ही ज्ञान योग करके संपूर्ण बन जाऊंगा, इम्पॉसिबल। पॉसिबल बिना पेपर्स के पॉसिबल नहीं, क्योंकि बहुत सी आत्माएं आती हैं, वो कई कई आत्माएं क्या कहती हैं, हम ना सेवा इसलिए नहीं करते क्योंकि वहाँ बहुत सारे संस्कार, घर पे ठीक है, नहीं, कभी हम स्ट्रोंग नहीं बन पाएंगे। पेपर्स ज़रूरी हैं। कोई एक व्यक्ति तो चाहिए कम से कम जो बिना कारण के आपको नुक्स निकाले, चाहिए। आपकी गलती नहीं है फिर भी आपको कोई बोल रहा है, तब आप शांत रह सकते हैं, मतलब आप सही में OmShanti हो गए हैं। आपकी बिल्कुल, मतलब कभी गलती है उसमें स्वीकार करना फिर भी इजी है, आपकी बिल्कुल गलती नहीं है फिर भी कोई बोल रहा है, शांत, तब कहेंगे सही में शांति को हमने एक्सपीरियंस कर लिया। ठीक है, तो कोई जब गलत बोलता है, क्रिटिसाइज कर रहा है, हमारी कमी नहीं है, वो फिर भी कह रहा है, क्या करना है फिर? शांत, बाहर से भी शांत और अंदर से भी शांत। और उसका क्या करना है? दिल ही दिल में शुक्रिया, दिल में करना है, बाहर से नहीं, नहीं तो खराब हो जाएगा कि वो आपको डांट रहा हो और आप कहेंगे शुक्रिया, <laughs> वो नहीं करना है। आ, थोड़ा समय पहले एक जगह सेशन था, तो एक सेशन था, फिर उसके आगे एक और सेशन था, समय कम था उसमें, तो थोड़ा दूर जाना था वहाँ पर, तो जस्ट हम टाइम पे थे, तो ठीक है निकले। तो वहाँ क्या हुआ, वो एक रास्ता छोटा था थोड़ा, तो वहाँ किसी ने अपनी गाड़ी बीच में लगाई हुई थी।
तो आ, मेरी आदत है कि कुछ भी ऐसा होता है तो मेरे दिल से ना शुक्रिया निकलता है। तो मैंने बोला कि शुक्रिया। तो जो गाड़ी ड्राइव कर रहा था भाई, वो कहता है शुक्रिया क्या कर रहे हो इसमें आप, एक तो बीच में कोई आ गया, हमें समय पे पहुंचना है। तो मैंने उनको ये बोला, मैंने कहा मुझे जाके ना पेशेंस पे क्लास करानी है, और उस व्यक्ति का शुक्रिया जिसने बीच में गाड़ी लगाई, क्योंकि चेक हो रहा है ना, क्योंकि जब पेपर्स आएंगे तभी तो चेक होगा। एक मुरली मुझे बहुत पसंद है, बाबा ने उसमें कहा कोई कितना भी कहे कि मैं रूहानी योद्धा हूँ, मैं शक्तिशाली योद्धा हूँ, लेकिन जब युद्ध आए तो वो भाग जाए, मानेंगे उसको? कोई कहे मैं तो बहुत बड़ा योद्धा हूँ और युद्ध हुआ भाग गया। ऐसे ही मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ। आप कितना भी अभ्यास करते रहें, एक हजार आठ बार लिखें चाहे दस हजार आठ बार एक बार में, पेपर्स जब तक नहीं आएंगे और पेपर्स को जब तक हम क्रॉस नहीं करेंगे, मतलब कुछ ऐसा आएगा जो हमने सोचा नहीं था, वहां हम शांत हैं या नहीं, तब कहेंगे मैं कौन हूं, मास्टर सर्वशक्तिवान। फिर हमें अभ्यास नहीं करना पड़ेगा, हम उसमें टिक जाएंगे कि मैं हूं। क्यों हूं? क्योंकि अभी अभी पेपर आया था, मैंने उसको फेस किया। जैसे कई आत्माएं कहती हैं शुरू शुरू में कि हम अभ्यास करते हैं, मैं शांत हूँ, फिर अंदर से आवाज़ आती है कि अभी तो गुस्सा किया, कहाँ शांत हो तुम। शुरू में तो हमें मन को समझाना है कि ओरिजिनल में मैं शांत हूँ, पर ये जो गुस्सा है ये मेरा असली संस्कार नहीं। लेकिन धीरे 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 जितना हम संस्कार भी चेंज करेंगे उतना ही स्वमान का हमें गहरा अनुभव होगा। तो इसलिए जब भी कोई कुछ गलत कहे, क्या कहना है? शुक्रिया। जब बच्चे आपकी बात ना माने, क्या करना है? शुक्रिया। क्यों? पहली बात तो हंड्रेड परसेंट तो वो आपकी बातें कोई भी नहीं मान सकता है। क्या आप मान सकते हैं किसी की हंड्रेड परसेंट बातें? पॉसिबल नहीं। किसी इंसान की तो बिल्कुल नहीं मान सकते हैं ना, उनके अलग विचार होंगे, वो अपनी जगह सही हैं, हम अपनी जगह सही। गलत कौन है सही कौन है? नहीं। बहुत बार होता है वो अपनी जगह सही होते हैं, उनकी अंडरस्टैंडिंग अलग है, मेरी अंडरस्टैंडिंग अलग है। लड़ाई करने की ज़रूरत ही नहीं है वहाँ पर। सामने वाला अगर अस्सी परसेंट बात मान रहा है आपकी, तो क्या करना चाहिए? शुक्रिया। और खुशी में क्या करना चाहिए? डांस करना चाहिए। ये नहीं कहना है कि क्यों मेरी बीस परसेंट नहीं मान रहा है, एट्टी परसेंट हमारी बातें मान रहा है। तो पक्का करेंगे शुक्रिया का अभ्यास, लिख कर करेंगे। पहले हम एक्सपेरिमेंट करते हैं एक महीने का, ठीक है, वन मंथ, और फिर उसको क्या करेंगे, अच्छा लगेगा तो उसको जिंदगी भर, ये वाला अभ्यास तो हमें जिंदगी भर करना है।
शुक्रिया। Five things I am grateful for. जब भी मन परेशान, खालीपन लग रहा है, कुछ भी लग रहा है, आप ये करिए, ऑटोमेटिक आपको अनुभव होगा उस खुशी का। शुक्रिया करना। एक और एक और अभ्यास हमें जो करना है, जो बहुत बहुत ज़रूरी है इस समय पर, और अगर हमें अपने रिलेशंस को बहुत अच्छा करना है, क्योंकि संबंध भी बहुत ज़रूरी है, है ना। लौकिक को अलौकिक बनाना है, लेकिन अलौकिक संबंधों में भी कैसे हम सबके साथ रह सकें, कैसे वो हमारी रिस्पेक्ट करें, हम उनकी रिस्पेक्ट करें, कैसे आपस में जो मन मुटाव या नेगेटिव है वो ना हो हमारे अंदर, तो उसके लिए हमें क्या अभ्यास करना है। हाँ, बहुत बहुत ज़रूरी अभ्यास है ये, और प्रैक्टिकल योग का प्रयोग है ये। ज्ञान बाबा ने दिया है, शक्ति बाबा ने दी है, उसको हमें क्या करना है, यूज़। जो हमने पहले भी समझा, जिस शक्ति को जितना हम यूज़ करेंगे उतना वो इंक्रीज होगी। जैसे डिसीजन, पावर टू डिसाइड। कई लोग कहते हैं कि हम कंफ्यूज हो जाते हैं, डिसाइड नहीं कर पाते। कैसे बढ़ाएंगे पावर टू डिसाइड? जितना पावर टू डिसाइड को यूज़ करेंगे, छोटी सी बात आती है खुद डिसाइड करिए, किसी से मत पूछिए। छोटी सी बातों में कोई बड़ी बात आती है सबसे मत पूछिए, कोई एक या दो बस। एक बहन आए, कुछ उन्होंने डिसीज़न लेना था, तो उन्होंने कहा क्या करें। तो मैं हमेशा क्या करता हूँ, मैं कभी भी डिसीज़न नहीं देता हूँ किसी को। तो मैंने कहा कि देखो मैं अगर होता तो ये करता, but you have to decide, आपका जीवन है, आप डिसाइड करिए, आप रिस्पॉन्सिबिलिटी दीजिए। तो उन्होंने कहा लेकिन मैंने उनसे पूछा, उन्होंने ये कहा, उनसे पूछा ये कहा। तो मैंने कहा पहली बात तो आपने इतने लोगों से पूछा क्यों, इतने लोगों से नहीं पूछना है। जो छोटी छोटी बातें हैं खुद डिसाइड करिए। हो सकता है वो गलत हो, मतलब आपने डिसीजन लिया, हो सकता है बैकफायर करे, लेकिन वो छोटी सी बात है। आप सीखेंगे कैसे डिसाइड करना है, उससे क्या होगा, धीरे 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 हमारी डिसीजन मेकिंग अच्छी होती जाएगी। उसको यूज़ नहीं करेंगे और कोई विधि नहीं है। और बाबा हमेशा कहते हैं डिसाइड, पावर टू डिसाइड को इंक्रीज करने की एक और विधि है, that is power to detach. जितना डिटैच होंगे उतना इजी होगा डिसाइड करना, जितना अटैच होंगे उतना डिफिकल्ट होगा डिटैच होकर।
Detach, power to detach, साक्षी। जितना साक्षी का अभ्यास करेंगे ऑटोमेटिक बहुत सारी पावर्स हमारी इंक्रीज होंगी। अगर सब में से कहा जाए एक महीना कौन सी पावर को सबसे पहले डेवलप करना है, that is power to detach. जितना पावर टू डिटैच होगी उतना डिसीजन मेकिंग, परखने की शक्ति, उतना ही पेशेंस इंक्रीज होगा, मन हल्का रहेगा, पावर टू एक्सेप्ट आएगी उतना ही, है ना। डिटैच होना है, सीखना है चारों ओर की बातों से डिटैच। तो एक अभ्यास जो हम बात कर रहे थे रिलेशंस को बहुत अच्छा करने की, जो बाबा कहते हैं अगर दूसरों को विशेष, दूसरों की विशेषताएं देखने का चश्मा पहन लो तो क्या बन जाएंगे? कौन सी आत्मा बन जाएंगे? विशेष आत्मा बन जाएंगे। जहां हम रहते हैं ना, बिल्कुल सामने ये स्लोगन लगा हुआ है, तो मैं बार बार उसको पढ़ता हूँ। ये भी बहुत सुंदर विधि है। घर में अलग अलग स्लोगन्स लगे होने चाहिए, सेवा है ये। बाकी सब जो घर में रहते हैं, स्पेशली आर्ट ऑफ पेरेंटिंग में हम एक बात बोलते हैं हमेशा कि बच्चों को आपको बार बार नहीं समझाना है। हम गलती क्या करते हैं, बार बार समझाते हैं। बार बार समझाने से वो कभी नहीं सीखेंगे। तो मैं एक लाइन बोलता हूँ हमेशा कि एक दिन में दस बार नहीं समझाना है, क्या करना है, दस दिन में एक बार समझाना है, तब हमारे समझाने की वैल्यू होगी। और जो भी आपको समझाना है आप क्या करिए, स्लोगन के रूप में लगा दीजिए। एक बहन ने ये प्रैक्टिस की तो वाइट बोर्ड उन्होंने लगाया, तो उन्होंने क्या किया, हर दिन मुरली का जो अच्छा पॉइंट लगता था वो लिख देते थे उस पर। किसी को नहीं कहा आप पढ़िए, क्योंकि कई बार हमारी आदत होती है ना, हम कहते हैं ये पढ़ना लिखी है मैंने, किसी को मत बोलिए। एक महीना हो गया तो उनका बीच में मैसेज आया कि मैंने करा तो है बट I don't know कि लोग पढ़ रहे हैं या नहीं पढ़ रहे। मैंने कहा आप करते रहिए। एक महीने के बाद एक दिन वो गलती से लिखना भूल गए, जल्दी जल्दी में वापस आए तो उनके जो युगल थे, पति थे, ज्ञान में नहीं थे वो, उन्होंने कहा आज आपने नया पॉइंट क्यों नहीं लिखा। बच्चे आए, बच्चों ने पूछा आज आपने नया पॉइंट क्यों नहीं लिखा। हर व्यक्ति अच्छा कहीं ना कहीं अच्छा बनना चाहता है। मेरा जो अनुभव है, कई लोग कहते हैं बच्चे ना अच्छा नहीं बनना चाहते, नहीं ऐसा नहीं। अच्छा हर इंसान बनना चाहता है, लेकिन कोई ये नहीं चाहता है मुझे फोर्स किया जाए। ये किसी को पसंद नहीं। आप किसी को बार बार टोकेंगे, वो व्यक्ति कहेगा ये तो मैं कभी नहीं करूंगा जो आप कह रहे हो ना। मान लो हम कहें मेडिटेट करो, मेडिटेट, वो कहेगा ये तो कभी नहीं करूंगा, बाकी कुछ भी कर लूंगा। उसका मन होगा तो भी वो नहीं करेगा।
तो घर में हम स्लोगन्स लगा सकते हैं या वाइट बोर्ड, हर दिन उस पर अलग अलग पॉइंट्स लिखे। जो आप चाहते हैं कि बच्चा करे, मान लीजिए आप चाहते हैं मोबाइल कम यूज़ करें, उससे रिलेटेड कुछ आप स्टडी करिए कि मोबाइल यूज़ करने से, इतने घंटे यूज़ करने से आइज़ ख़राब, जो भी आप वहाँ लगा दीजिए, बस दैट्स इट. उनको मत कहिए कि आप ये पढ़ो, अपने आप फिर साक्षी हो जाइए। आपने अपना काम कर दिया, उसके बाद क्या हो जाइए, साक्षी। अपने आप चेंजेस आने शुरू हों। तो घर में हम ये भी कार्य कर सकते हैं। तो दूसरों की विशेषताएं देखने से क्या होगा, हम क्या बन जाएंगे, विशेष। ये प्रैक्टिस ज़रूर करनी है। इजी पुरुषार्थ, सहज पुरुषार्थी अगर बनना है, दूसरों की विशेषताएं देखना शुरू कर दीजिए। जो पहले अभी थोड़ी देर पहले बात की थी, दो मेन कारण योग ना लगने का, उसमें क्या था, नंबर वन तो मोबाइल, ओवर इंफॉर्मेशन, सेकंड दूसरों की कमियां देखना। जो दूसरों की कमियां देखता है उसका योग कभी नहीं लग सकता है, इम्पॉसिबल। क्यों? कमियां देखेंगे, एनर्जी क्या हो जाएगी सारी, ड्रेन, लीकेज। एक बार मम्मा से किसी ने पूछा, माता ने, कि मम्मा हम योग करते हैं, योग नहीं लगता मेरा, क्या करूं, शक्ति फील नहीं होती। तो मम्मा ने कहा ऐसा हो ही नहीं सकता, योग नहीं लगता आपका, क्योंकि अगर आप बाबा के बने हैं, मुरली सुन रहे हैं, दिल से बाबा कह रहे हैं, दैट मीन्स आपका योग लगता है। योग इतना इजी है ना, आपने दिल से जब बाबा कहा, बाबा से आप जुड़ गए। लेकिन शक्ति क्यों अनुभव नहीं हो रही, उसका रीज़न क्या है? मम्मा ने जो कहा, दिन भर लीकेज बहुत है। एक टंकी है, सुबह सुबह पानी भर दिया आपने, ठीक है, शाम को आपने देखा खाली है, आपके मन में आया कि पता नहीं भरी थी या नहीं भरी थी, भरी थी वो, लेकिन छोटा सा लीकेज था वो। धीरे धीरे क्या हुआ, सारी टंकी खाली हो गई। तो ऐसे ही अमृत वेले भरी है हमने, मुरली सुनी भरी, लेकिन दिन भर क्या हुआ, ये ऐसा करता है, ये वैसा करता है, कमी, सारी एनर्जी ड्रेन हो गई। तो आज से इसको बहुत पक्का करेंगे हम। वन मंथ की ये प्रैक्टिस है। कोई भी एक आत्मा के साथ एक्सपेरिमेंट करना है जिसके साथ आपका रिलेशन थोड़ा ऊपर नीचे है, आप चाहते हैं रिलेशन सही हो, ये एक्सपेरिमेंट हम करेंगे। एक बार एक व्यक्ति पे हमने प्रैक्टिस कर लिया तो क्या होगा, फिर संस्कार बनना शुरू हो जाएगा।
फिर हमें सबकी विशेषताएं दिखनी शुरू होंगी। जैसे यहाँ सब बैठे हैं, सब में विशेषताएं हैं या नहीं हैं? हैं। कुछ कुछ कमियां भी हैं सब में, है ना। हम यात्रा पे हैं, मतलब पुरुषार्थ कर रहे हैं, यात्रा पर हैं, कमियां हैं, विशेषताएं हैं, सब कुछ है। मुझे क्या फोकस करना है? मैं यहाँ देखूं सबको तो मैं आप में कुछ कमियां भी देख सकता हूँ चाहूँ तो, लेकिन फ़ायदा क्या होगा उससे? ना मेरा फ़ायदा ना आपका फ़ायदा। मेरा मन क्या होगा? खराब, लो वाइब्रेशंस, कमियां मीन्स लो वाइब्रेशन। और मेरे फिर मैं आपके बारे में सोच रहा हूँ, वही वाइब्रेशंस मैं आपको दे रहा हूँ। तो फ़ायदा किस में है? आप सब में विशेषताएं हैं, मुझे दिख रही हैं, तो इससे फ़ायदा किसका हुआ? पहले तो मेरा फ़ायदा हुआ। मुझे अब पुरुषार्थ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं, मेहनत करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि अलग-अलग लोगों से मिलेंगे हम, सबकी विशेषताएं आप देख रहे हैं, तो वैसे ही खुश रहेंगे। और जब आप दूसरों की विशेषताएं सोचते हैं या उनको बताते हैं, सामने वाला व्यक्ति भी फिर क्या करता है? आप कभी भी एक्सपेरिमेंट करना, आप किसी की विशेषताएं बताइए, सामने वाला आपकी विशेषताएं ज़रूर बताएगा। ऐसा हो ही नहीं सकता है। आप मैसेज करके देख लेना किसी को भी, आज आप लिखना कि ना आपके अंदर ये ये हमें एक टास्क मिला था और तीन विशेषताएं देखनी थी, आपके अंदर ये तीन विशेषताएं हैं, वापस विशेषताएं वो भी सामने वाला बताएगा। तो क्या देखनी है सबकी? कौन सा चश्मा पहनना है? विशेषताएं देखने का चश्मा। बाबा कहते हैं लाल रंग का चश्मा पहनो तो लाल रंग की दुनिया नजर आती है, हरे रंग का पहनो तो हमें कौन सा पहनना है? काला या सफेद? वाइट, है ना। विशेषताएं दिखें सबकी, कमियां हैं सब में, ऐसा नहीं है। जैसे शुरू में जब ये लाइन मैं सुनता था, शुरू शुरू में जब मैं ज्ञान में आया, तो बाबा कहते कमियां देखते हुए मत देखो। तो मैं बाबा से बात करता था, मैंने कहा बाबा मुझे तो दिख रही हैं कमियां, आप कह रहे हो देखते हुए मत देखो, मुझे तो दिख रहा है कि ये गुस्सा कर रहा है, ये अमृत वेला नहीं कर रहा है, या ये कर रहा है, मतलब विशेषताएं भी दिख रही हैं, कमियां भी दिख रही हैं, आप कह रहे हो मत देखो, कैसे ना देखूं? हाँ, धीरे धीरे समझ में आया कि पता तो हमें होगा कौन कैसा है, पता होना भी चाहिए, परखने की शक्ति, लेकिन मुझे उसकी जो, जैसे जो मान लीजिए कोई व्यक्ति है जो गुस्सा कर रहा है फॉर एग्जाम्पल, लेकिन उसकी और भी तो विशेषताएं हैं ना, तो क्यों ना मैं उस पर फोकस करूं कि ये अच्छे से सेवा करता है, इसको कुछ भी काम कह दो। जैसे कुछ आत्माएं होती हैं कि आप उनको कुछ भी कह दो वो करेंगे ही करेंगे। हो सकता है वो गुस्से से खुद भी जूझ रहे हों, they also want to change, लेकिन वो चेंज नहीं कर पा रहे।
तो धीरे धीरे माइंड को शिफ्ट किया, प्रोग्रामिंग की माइंड की, नई प्रोग्रामिंग। पहले कौन सी प्रोग्रामिंग हुई हुई थी? कमियां देखने की। फिर प्रोग्रामिंग की, मुझे विशेषताएं देखनी है, कमियां तो हैं सब में, कोई बात नहीं, इट्स ओके, मुझे क्यों फोकस करना है उस पर, वो उसका पुरुषार्थ है, वो अपने आप करेगा। तो जैसे जैसे ये प्रैक्टिस की, धीरे धीरे सब में क्या देखनी शुरू हुई? विशेषताएं। और मुझे लगता है प्रैक्टिकल में कि जब हम सबकी विशेषताएं देखते हैं, सामने वाले के वाइब्रेशंस भी आपके लिए चेंज हो जाते हैं और पुरुषार्थ इजी हो जाता है। फिर हम किसी से मिलते हैं तो अच्छा लगता है उनसे मिलकर, अगर विशेषताएं हम देखते हैं। अगर कमियां देखते हैं तो क्या होगा? नहीं, नहीं ये तो ऐसा है, ये तो वैसा है, मतलब हर किसी की हम कोई ना कोई कमी निकालेंगे। इसको बोलते हैं मिसिंग टाइल सिंड्रोम। मतलब क्या है, आप एक, जैसे ये हॉल कितना सुंदर है ना, आप इसमें आए, कोई एक हॉल, एक हॉल और इमेजिन करिए, हम एक हॉल में गए, बहुत सुंदर टाइल्स लगी हुई है, वो कॉर्नर में एक टाइल जो है मिस है या, या टूटी हुई है। वो एंटर हमने किया, देखा सब, सारा ध्यान कहाँ चला जाएगा? हम कहेंगे बाकी सब ठीक है, वो टाइल क्यों टूटी हुई है? मिसिंग टाइल सिंड्रोम ऐसी होता है कि हमारी प्रोग्रामिंग क्या हो गई है बचपन से। एक व्यक्ति है, उसमें मान लीजिए पचास विशेषताएं हैं, ठीक है, एक कमी है सिर्फ, सारा ध्यान कहाँ चला गया? वो टूटी हुई टाइल पर। वो जो पचास टाइल है उसमें, वो तो बहुत अच्छी हैं, उसमें विशेषताएं हैं सारी, लेकिन एक टाइल टूटी हुई है बस। थोड़ा सा मान लीजिए गुस्सा करने का संस्कार है या कोई भी और संस्कार हो सकता है, सारा ध्यान वहां। अब हमें क्या करना है? वो टूटी हुई टाइल से ध्यान हटाकर क्या देखना है? ये देखो, ये अच्छा है, ये अच्छा है, ये अच्छा है। तो विशेषताएं देखनी, लेकिन इसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, बिना मेहनत के नहीं होगा, क्योंकि प्रोग्रामिंग को चेंज करना, समझना अलग बात है, ज्ञान होना अलग बात है, कहना अलग बात है कि सबकी विशेषताएं देखनी है, बट प्रैक्टिकल में उसको चेक करना है कि हम देख पा रहे हैं या नहीं देख पा रहे। और हो सकता है विद प्रैक्टिस ये चीज़ हो सकती है, क्योंकि कोई भी संस्कार हमें बनाना है, समय लगता है उसमें। कोई गाड़ी चलाना सीखता है, एक दिन में किस किस ने सीखी है गाड़ी? हाथ खड़ा करें, ऐसा है कोई? समय लगता है उसमें। स्विमिंग सीखी, गाड़ी चलानी सीखी, कुछ भी सीखा हमने धीरे। पहले लग रहा था बहुत मुश्किल है, शायद मुझसे तो कभी इतना भीड़ में कैसे चलाऊंगी मैं या चलाऊंगा, लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, एक्सपर्ट हो गए, इतना इजी हो गया।
ऐसे ही जब हम ये शुरू करेंगे विशेषताएं देखने का, तो कुछ-कुछ लोगों की विशेषताएं तो हम आराम से देख लेंगे, हम कहेंगे हाँ ये तो बहुत विशेष है, उनकी तो ज़्यादा ही दिखनी शुरू हो जाएंगी, फिर रोकना पड़ेगा मन को। लेकिन कुछ एक दो आत्माएं ऐसी होंगी, आप देखेंगे उनकी विशेषताएं, सामने क्या आएगा? कमियां। फिर हमें क्या करना पड़ेगा? कमियों को थोड़ा साइड पे रखकर आराम से पेशेंस के साथ उनकी एक एक विशेषता को देखना पड़ेगा। एक दिन करेंगे, दो दिन करेंगे, तीन दिन करेंगे, कोई भी संस्कार कितने दिनों में बनता है? बन जाता है इक्कीस दिनों में। इक्कीस दिनों में शुरुआत हो जाती है, है ना। लगभग अलग-अलग वैसे व्यक्ति पे डिपेंड करता है, बट फिर भी फोर्टी टू नाइन्टी डेज में वो संस्कार डीप हो जाता है, पक्का हो जाता है। इसलिए एक महीना पहले शुरू करेंगे, अच्छा लगेगा हमें तो उसको फिर हम क्या करेंगे, और कंटिन्यू करेंगे। और फिर थोड़े समय के बाद अगर हम उसको रेगुलर करेंगे तो वो संस्कार पक्का हो जाएगा। पुरानी प्रोग्रामिंग डिलीट, नई प्रोग्रामिंग आ जाएगी। मिसिंग टाइल सिंड्रोम वाला जो है वो हट जाएगा। फिर हमें सब में क्या दिखेगा, हम कहेंगे, एक एग्जाम्पल मैं बताऊं, when I was in college, या मैं जब जॉब कर रहा था, हैदराबाद में था मैं, तो हमारे साथ एक दोस्त था हमारा, वो असम से था। उसकी एक आदत मुझे बहुत पसंद थी। वो ऐसा व्यक्ति था, आप उसके पास जाओ, आप, वो स्पिरिचुअल भी नहीं था, आप उसके पास जाओ, आप कहोगे ना वो जो है व्यक्ति ऐसा है वैसा है, उसका हमेशा एक ही उत्तर होता था, कहता नहीं मैंने जब मुझे ज़रूरत थी उसने मेरी उस समय हेल्प की थी। तो हमने कई बार ट्राई किया किसी के लिए तो नेगेटिव वो बोलेगा, लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ और सब उसको पसंद करते थे। क्यों? पॉजिटिव। हमें कई बार क्या लगता है, कोई हमारे पास आए किसी की बुराई करने, हमें सुननी चाहिए। एक ग्रुप आया था दो तीन साल पहले, तो कुछ यही डिस्कशन हुआ, तो मैंने बोला कि नहीं आप मत सुनो, है ना, कोई नेगेटिव सुनाता है तो। छोटी सी बच्ची थी, कहती नहीं सुनेंगे तो उनको बुरा लगेगा। छोटी सी बच्ची को, उसकी प्रोग्रामिंग भी देखो क्या हो गई। ऐसा नहीं है, कोई हमें आकर किसी की नेगेटिव सुनाए, उनको काटो मत, क्योंकि काटोगे तो बुरा लगेगा। लेकिन हमें क्या करना है, हमें शिफ्ट करना है। कोई आया, उसने कहा वो ऐसा है, ऐसे नहीं कि हम सुनते रहें। अब बोलिए नहीं मेरी तो उस समय उसने हेल्प की थी, या वो तो अच्छा व्यक्ति है। ऐसा नहीं है कि उसके अंदर कमियां ही हैं। लड़ाई नहीं करनी है, लेकिन हमें टॉपिक को क्या करना है, चेंज करना है पॉजिटिव से। नहीं तो क्या होगा, आप सुनेंगे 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 दो बार, तीसरी बार किसके पास आएगा वो? उसके मन में जब भी कुछ आएगा ना, उसके सामने चेहरा सामने आएगा उसके। कौन सा चेहरा? आपका। उसी समय वो आ जाएगा आपके पास।
तो मेरा मन डस्टबिन नहीं है। ऐसे नहीं कोई भी आए और कचरा डालकर, सोचिए आपके घर में कोई आए अपना डस्टबिन लेकर और बोले आपके घर में डाल दूं, क्या कहेंगे आप? नहीं, वो कहेगा मेरे को बहुत बुरा लगेगा। नहीं, हम कहेंगे बुरा लगे कुछ भी लगे, आप अपना डस्टबिन लेकर जाइए, अपने घर में डालो। तो कोई नेगेटिव अगर सुना रहा है, ठीक है, सीधा मना नहीं करना है, क्योंकि सत्यता को भी सभ्यता के साथ, है ना। तो हमें क्या करना है, नेगेटिव को पॉजिटिव में, ठीक है। चलो ये प्रैक्टिस करते हैं अभी। पूरा ध्यान खुद पर। मैं पवित्र आत्मा, सबकी विशेषता देखने वाली, होली हंस, पवित्र विशेष आत्मा, हर आत्मा अपना अपना पार्ट प्ले कर रही है, सब में विशेषताएं हैं। अब कोई भी एक चेहरा सामने लाए मन की स्क्रीन पर, जिसके साथ आपका रिलेशन थोड़ा सा ऊपर नीचे है, उस आत्मा को सामने लाए। बहुत पेशेंस के साथ उनकी तीन विशेषताएं देखें, बिल्कुल आराम से। ये आत्मा अपनी यात्रा पर है।
मन ही मन में उनको एक मैसेज दें, मैं आपको पूरी तरह स्वीकार करती हूँ, आप जैसे हैं, I accept you as you are. OmShanti, OmShanti. तो आप में से किस किस ने विशेषताएं देखी? तीन विशेषताएं दिखी सबको? कोई है जिसको नहीं दिखी? ऐसा कोई है? हाथ खड़ा करे जिसको नहीं दिखी। सबको दिखी, क्योंकि कुछ आत्माएं होंगी जिनकी विशेषताएं देखना बहुत इजी हो जाएगा, कुछ कुछ होंगी थोड़ा सा डिफिकल्ट। एक जगह हम सेशन ले रहे थे तो उसमें ये, अ, टास्क दिया, तो एक बहन थे उसमें, तो एक मिनट हो गया, सबने आंखें खोल ली, वो आंखें बंद। तो मुझे लगा शायद और विशेषताएं देखनी होंगी इन्होंने। मुझे लगा ठीक है, एक मिनट हो गया, दो हो गए, तीन हो गए। मैंने उनको कहा कि बहन आंखें खोलिए अब। <laughs> क्या हुआ? कहती भैया मुझे विशेषताएं दिख ही नहीं रही। कहती नहीं, ये नहीं बोला दिख नहीं रही, उन्होंने कहा उनमें है ही नहीं विशेषताएं। मैंने कहा अच्छा, किसके बारे में सोच रहे हो? तो उसने बोला कि मैं अपनी मदर इन लॉ के बारे में सोच रही हूँ। तो मैंने उनको कहा कि ऐसा नहीं है, विशेषताएं नहीं है, दिख नहीं रही। चश्मा बाहर अगर धूल दिख रही है तो कई बार ऐसा होता है कि चश्मा हमारा थोड़ा खराब है, चश्मे को साफ करना, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस नहीं दिख रही है तो जैसे जैसे हम विशेषताएं देखेंगे, आप देख रहे होंगे जैसे आपने प्रैक्टिस की, शायद आपके वाइब्रेशंस पहले अगर उस आत्मा के लिए कुछ ऊपर नीचे थे, इस समय एक मिनट एटलीस्ट क्या हुआ, हमारे वाइब्रेशंस क्या हो गए, थोड़े से चेंज हुए।
जैसे जैसे हमारे वाइब्रेशंस चेंज होते जाएंगे, आप विशेषताएं देखते जाएंगे, सामने वाले के वाइब्रेशंस भी चेंज होना शुरू हो। संस्कार चेंज हो या ना हो वो अलग बात है, क्योंकि संस्कार हर आत्मा अपना पुरुषार्थ खुद कर सकती है। क्या आप किसी और का पुरुषार्थ कर सकते हैं? एक पत्नी है, वो कहे मैं तो अपने पति का पुरुषार्थ मैं कर लूंगी, कि ठीक है मैं योग कर लूंगी इसकी जगह, होगा ऐसा? नहीं। हर आत्मा का पुरुषार्थ अपना अपना, संस्कार परिवर्तन तो हर किसी का अपना अपना है, लेकिन वो वाइब्रेशन से क्या होगा, उनका हमारे प्रति जो वाइब्रेशंस है वो क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे। विशेषताएं देखना। एक जगह पे हम गए, बहुत साल पहले की बात है, तो वहाँ पर तीन चार दिन का कुछ प्रोग्राम था, तो वहाँ एक भाई मिले, तो उन्होंने कहा मुझे आपसे कुछ बात करनी है। तो मुझे लगा ठीक है बात करिए। तो उन्होंने बताया ऐसा है ऐसा है, किसी एक आत्मा के बारे में वो थोड़ा सा नेगेटिव बोल रहे थे कि उन्होंने मुझे ऐसे किया है ये सब। तो मुझे लगा ठीक है, मैंने उनको थोड़ा सा समझाया। नेक्स्ट ईयर लगभग एक साल के बाद वहाँ दोबारा जाना हुआ किसी प्रोग्राम में, वही भाई वही बातें। तो मैंने उनको बड़े प्यार से समझाया। मैंने कहा कि अच्छा आप एक काम करिए, पाँच मिनट बाबा के रूम में जाइए, जिस आत्मा के बारे में आप मुझे बता रहे हैं उसकी तीन विशेषताएं लिख कर आइए पहले आराम से। तो थोड़ी देर बाद वो भाई आया, उसने कहा कि ना मुझे बहुत अच्छा लग रहा है पाँच मिनट में ही सिर्फ, कि मैं वो देख ही नहीं पा रहा था इतने सालों से कि उनमें बहुत विशेषताएं भी हैं, ये एक दो बातें थी जो मुझे कंटिन्यूस चलती जा रही हैं चलती जा रही हैं। फिर एक महीने बाद उनका मैसेज आया कि मेरे भी वाइब्रेशंस चेंज हो गए और उधर से भी बातें ख़त्म हो गई। रीज़न क्या होता है, हम किसी एक दो बात को पकड़ लेते हैं, नेगेटिव सोचते जाते हैं, और थोड़े दिन पहले बाबा ने कहा था जब भावना चेंज हो जाती है ना किसी के प्रति, वो सही भी कर रहा हो उसमें भी हमें गलत दिखाई देता है। सामने वाला गलत नहीं कर रहा है। मान लो आपको किसी व्यक्ति से आप मिले नहीं, लेकिन किसी ने आपके ग्रुप में से किसी ने आपको बताया वो वैसा है वैसा है वैसा है, हमने एक जजमेंट बना ली, वो व्यक्ति सामने आया, उसने कुछ किया, गलत नहीं किया था, लेकिन हमने क्या किया, वो जो जजमेंट बनाई हुई थी ना, उस लेंस से उसको देखा कि हाँ वो सही कह रहा था सामने वाला। तो भावना चेंज जब होती है, ऑटोमेटिक क्या होता है, फिर हमें वो नेगेटिव दिखना ज़्यादा शुरू हो जाता है। तो जैसे उन्होंने चेंज किया, रिलेशन सही हो गया।
खुद के साथ भी और उनका उनके साथ भी चेंज हो गया। पॉजिटिव, हर किसी में पॉजिटिविटी है, हर किसी में विशेषताएं हैं, अच्छाइयाँ हैं हर किसी में। हमें सिर्फ क्या करना है, मन को फोकस करना है, नेगेटिव से हटाकर कहाँ लगाना है, पॉजिटिव पर। लेकिन फिर मन क्या करेगा, दोबारा चला जाएगा। फिर क्या करना है, पेशेंस लूज करना है। फिर मन को क्या करना है, दोबारा से मन को बहुत प्यार से समझाना है। जैसे छोटा बच्चा है, आप क्या कर रहे हैं, उसको समझाया, वो वापस चला जाएगा। आप कुछ मत करिए, लड़ाई मत करिए मन से। आपने क्या किया उसको फिर से, क्योंकि यहाँ पेशेंस रखना ज़रूरी है कि वो संस्कार कई जन्मों का है, इसीलिए थोड़ा सा समय लगेगा उसमें। नहीं तो बहुत बार ऐसा होता है कि हम संस्कार चेंज करना चाहते हैं, नहीं कर पाते हैं, परेशान हो जाते हैं, गिल्ट में चले जाते हैं। वो कभी नहीं करना है। विद पेशेंस, आराम से उसको बार बार समझाना है। ठीक है, तो चार्ट रखेंगे सभी, रात को देंगे या दिन भर में देंगे? दिन भर। पहले सुबह एक चार्ट बनाना है, थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी, लेकिन स्टूडेंट्स हैं तो मेहनत तो बनती है फिर, है ना। जब मेहनत करेंगे तभी तो बाबा से एक्स्ट्रा प्यार मिलेगा, ऐसे थोड़ी मिल जाएगा। तो एक्स्ट्रा प्यार के लिए कुछ एक्स्ट्रा तो करना। सुबह पंद्रह मिनट, दस पंद्रह मिनट प्लानिंग करिए। बाबा कहते हैं प्लानिंग करो पूरे दिन भर की, क्या क्या प्रैक्टिस करनी है हमें। और फिर जब उस प्रैक्टिस को कर रहे हैं उस पर टिक, जैसे संतुष्ट मनी वन टू थ्री फोर फाइव आपने लिखा, एक मिनट किया। ऐसा नहीं कि हर समय लिखना है, हर समय ज़रूरी नहीं है कि डायरी आपके पास हो, पर दो घंटे तीन घंटे के बाद क्या क्या अभ्यास किया थोड़ा सा याद रहेगा, उसको टिक करते जाना है। और रात को फिर चार्ट देना है अच्छे से। और इसमें एक अभ्यास और डालना है जो हर दिन मिनिमम थ्री टाइम्स, मिनिमम पांच बार भी आप कर सकते हैं, मिनिमम थ्री टाइम्स पाँच मिनट की वो प्रैक्टिस है, वो है पांच स्वरूप का अभ्यास। उसको फील करना है आराम से अपने अनादि स्वरूप को, वो भी हम करेंगे। अनादि स्वरूप अभी करते हैं ना, ट्रैफिक कंट्रोल भी है। चलो पांच स्वरूप का एक एक मिनट।
शिव पिता को अब याद करो, मुक्ति धाम तुम्हें जाना है। अपने सुकर्मों के बल पर ही सतयुग में तुमको आना है। शिव पिता को अब याद करो। ये संगम का स्वर्णिम युग है, शिव पिता फिर से आया है।
ब्रह्मा मुख से शिव बाबा ने वही गीता ज्ञान सुनाया है।
कलयुग का अंत अब आया है, विकराल विनाश खड़ा आगे।
है अंत समय अब हम सबका शिव पिता ने बतलाया है।
शिव पिता को अब याद करो। पांडव शिव शक्ति सेना की रणभेरी अब फिर बजती है।
शिव बाबा के ज्ञान से फिर माया को मार भगाना है।
शिव पिता को अब याद करो, सतयुग में तुमको आना है। शिव पिता को अब याद करो, मुक्ति धाम तुम्हें जाना है। अपने सुकर्मों के बल पर ही सतयुग में अब तुम्हें आना है।
धाम में तुम्हें,
सतयुग में अब तुम्हें आना है।
धाम में तुम्हें जाना है।
अपने अनादि स्वरूप को देखें। मैं आत्मा सितारा, सितारों की दुनिया, अपने असली घर में बाबा के पास। मैं आत्मा चार स्वरूप, आदि स्वरूप को देखें। पहली बार मैं आत्मा इस धरती पर आई, सतो प्रधान, हंड्रेड परसेंट चार्ज, संपूर्ण निर्विकारी, हर्षित मुख। देखें अपने पूज्य स्वरूप को। बाबा ने कहा तुम वही हो जिनकी मंदिरों में पूजा हो रही। देखें पूज्य स्वरूप, मेरे मस्तक से, नैनों से प्रकाश निकलकर चारों तरफ फैल रहा। अशांत आत्माएं शांत हो रही। ब्राह्मण स्वरूप, पवित्र, हर्षित मुख, संतुष्ट मणि। मैं कल्प वृक्ष की जड़ में हूँ, बाबा और मम्मा के साथ, पूर्वज आत्माओं के साथ। मेरा प्रकाश एक एक पत्ते तक पहुंच रहा है। फरिश्ता स्वरूप, कोई बोझ नहीं, कोई बंधन नहीं, कोई डर नहीं। मैं फरिश्ता, लाइट हाउस, माइट हाउस। मेरे सामने पूरा ग्लोब, मेरा प्रकाश पूरे ग्लोब को चार्ज कर रहा है। OmShanti. तो अभी थोड़ा सा फास्ट किया पांच स्वरूप समय को देखते हुए, पर इसको हमें आराम से, आप पाँच मिनट भी कर सकते हैं, दस मिनट भी कर सकते हैं, पर मुझे पांच स्वरूप का अभ्यास दिन में कितनी बार मिनिमम करना है? मिनिमम थ्री, हर रोज मिनिमम, और हो सके तो कितनी बार? पांच बार। इतनी सारी बातें सुनी, क्या करना है? क्या करना है इसको? तो कौन-कौन इसको आज से या कल से, कल से करें? कल थोड़ा अच्छा दिन है वैसे, या आज से करें? आज से, आज से करना। शुक्र, हाँ शुक्रिया करें, देखो वेरी गुड। हाँ, नहीं तो कई बार हम सोचते हैं ना कल से करेंगे, आराम से मंडे से शुरू करेंगे। आज से शुरू करना है। पांच चीजें जिसके लिए मैं ग्रेटफुल हूँ, विशेषताएं देखना, स्वीकार। और अमृत वेले के बाद क्या करना है? प्लानिंग पूरे दिन भर की। आज से चार्ट पक्का करें, कोई भी दिन मिस नहीं करेंगे। बिल्कुल आवाज बिल्कुल ही कम हो गई, मतलब आवाज बिल्कुल ही नहीं आई। करें पक्का आज से चार्ट का? हाथ खड़ा करते हैं, चलो कौन कौन। बाबा कहते हैं हाथ खड़ा करने में तो पास हो गए, लेकिन करना ही है। सुबह जब करेंगे ना प्लानिंग, और पूरे दिन भर में फिर क्या होगा, मन बिजी, व्यर्थ के लिए समय नहीं होगा। ये करना है, ये प्रैक्टिस करना है, ये प्रैक्टिस करना है, व्यर्थ के लिए समय नहीं। दो मिनट मिलेंगे, मोबाइल नहीं देखेंगे, डायरी देखेंगे, अच्छा ये प्रैक्टिस हुई, ये प्रैक्टिस नहीं हुई। एक लास्ट बात बस मैं ऐड करूं एक मिनट की, चार्ट भी प्लस एक काम हमें और करना है। हर रोज मुरली सुनने के बाद, आप में से कौन-कौन है जो सेंटर पे मुरली सुनते हैं रोज? सभी? वेरी गुड, अपने लिए जोरदार ताली बजाइए फिर तो। हाँ, फिर तो वो बताना ज़रूरत नहीं है ऑनलाइन जो सुनते हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना है, मुरली सुनी, उसके बाद पंद्रह मिनट या तो मुरली सुनते ही, या फिर घर जाते हैं आप उसके बाद एक घंटा या दो घंटे के बाद जब आपको समय मिलता है, दो घंटे से लेट नहीं करना है। पंद्रह मिनट पेन पेपर लेकर बैठिए, बिना मुरली लिए, बिना जो लिखा है वो भी सामने नहीं। पंद्रह मिनट बिना मुरली को देखे, बिना मुरली के पॉइंट्स को देखे क्या करना है, दो पेज लिखने हैं रोज। क्या हुआ? <laughs> नहीं लिख, ज्यादा हो गए? बहुत ज्यादा, दो पेज ओनली। कौन सी डायरी है आपकी दिखाना जिसकी आवाज ऐसे आ रही है? कितनी बड़ी डायरी है आपकी? इतनी बड़ी है? हाँ हाँ, ये जो है, है ना, इनके दो पेज, ठीक है, आप एक लिख देना जिनकी, क्योंकि हम दिल्ली में थे वहां भी था, तो एक बहन की इतनी बड़ी डायरी, तो मैंने कहा इतनी बड़ी आपने रखी है पहले तो ये बताइए। हाँ, ये इतनी बड़ी में एक, एक पेज भी लिखते हैं। हर रोज लिखना जरूर है। विचार सागर मंथन जिसको नहीं आता है, जिसको लगता है मुझे नहीं आता है, आप लिखना शुरू करिए, वही विचार सागर मंथन है। जो आ रहा है विचार सागर मंथन है बस, और उसको लगातार करेंगे रिफाइन होता जाएगा वो।
मुरली पंद्रह मिनट के लिए क्या करना है? एक पेज, जिसकी बड़ी डायरी है, जिसकी छोटी है उसको दो लिखना है। इससे क्या होगा? मेमोरी पावर इंक्रीज होगी। और दिन भर में कोई भी पूछेगा ना आज कौन सा पॉइंट है, आपको याद रहेगा। साथ में जब कोई बात आएगी, एक महीने पहले वाला पॉइंट भी आपको याद आ जाएगा, अंदर बैठ गया वो। बहुत बार ऐसा होता है, कहीं कुछ पढ़ा है एक साल पहले, दो साल पहले, कई बार होता है कि वो बात आती है, या कई बार क्लासेस में भी होता है, बोलते बोलते वो बात अपने आप आ जाती है, है ना, जब ज़रूरत होती है। तो मुरली का चार्ट और संतुष्ट मनी, ये सब जो अभ्यास हमने किए, और दूसरों की क्या देखनी है, किसी की कमी नहीं, कमी वर्णन नहीं करनी है, सुननी भी नहीं है, सहज पुरुषार्थ है। फिर बाबा को बहुत अच्छे लगते हैं वो बच्चे, ठीक है। तो आप में से कौन-कौन करेंगे, कल से करेंगे वो हाथ खड़ा करें। आज से, चलो आज, आज से करेंगे जो वो हाथ खड़ा करें। हाँ, कुछ कुछ हाथ खड़े नहीं है, कब से करेंगे फिर? करेंगे, चलो वेरी गुड। आपसे मिलकर बहुत बहुत अच्छा लगा। आप सब कौन सी आत्माएं आपको पता है? कौन सी आत्माएं हैं? कौन सी? विशेष। हाँ, आप सब विशेष आत्माएं हैं। और मधुबन से भी, बड़ों की ओर से भी आप सबको बहुत बहुत याद प्यार, शुक्रिया। OmShanti. Thank you, शुक्रिया, शुक्रिया, शुक्रिया।
कमल भाई का, कमल भाई का भी हम बहुत बहुत थैंक्स करते हैं।
हाँ।
सच में ज्ञान की बहुत अच्छी खुशबू हम सभी में फैलाई उन्होंने, और इतनी छोटी-छोटी बातों पर ध्यान खिंचवाया और समझ में आ गया कि आज से कौन सा चश्मा पहनना है और चार्ट रखने का दिन। <laughs> तो सभी को पक्का हो गया है ना?
<laughs>
क्योंकि ये तो नहीं कहेंगे कि कल से रखेंगे या नेक्स्ट मंथ से रखेंगे, थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद रखेंगे। जो करना है सो अभी करना है। बहुत बहुत थैंक्स कमल भाई को, हम सब तालियों के द्वारा उनका थैंक्स करेंगे।
शुक्रिया।
और आज शुक्रवार का दिन है, वर्किंग है, फिर भी आप सभी यहाँ पर इतनी संख्या में पहुँचे हुए हैं, तो आप सभी एक बार अपने लिए भी जोरदार तालियां बजाएं।
हम्म।
एक मिनट हम साइलेंस में बैठेंगे और फिर बाद में सभी प्रस्थान करेंगे।
किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें, किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें। दिन रात की ये सेवा हम याद करें, दिन रात की ये सेवा हम याद करें। किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें, दिन रात की ये सेवा हम याद करें। किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें। बेहद का प्यार आपने हमको है दिया, हीरा हमें बना कर श्रृंगार है किया। श्रीमत से मन चमन को आबाद हम करें, किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें। दिन रात की ये सेवा हम याद करें, किन शब्दों में आपका धन्यवाद करें।